और तक हमारे पास सरकार की तरब से पानी नहीं मिलेगी भरपुर मात्रा में तो हमारा खेती जो है धंक से नहीं होने वाला है दियाराज के सितामरी जीना प्रखन बतना है पंचाइच रूपली रूपहरा गां टंडा सुरी यहां लगवख 1200 गर की आवादी है जिन में से लगवख 400-500 किसान है और इनके यहां एस्टेट बोडी है जो सालू हालत में लेकिन इसके नाला दस वरस पहले धोस्त हो चुका ह जिसका रंकिसानों की खेतों में पानी नहीं जा रही है और उनकी खेती नहीं हो रही है दसो साल से इनकी उबज वरबाद हो रही है और इन लोगों ने कर्द लेकर खेती किये हैं लेकिन इनकी रिंग भी नहीं चुक पा रही है और इनको घर चलाना भी मुश्किल हो गया ह जब से नाला खराब हुआ तब से हम लोगा परिदवार में जितने भी भाल बचा खेती करने वाले हैं वो काफी दुखित है इसलिए हम लोगा पुरनिया हो गए बहुत तक्रीप है इस बात है हम लोग ने बैंक से लोन लिये रुज़गारी हुआ हम लोग के पास कि उस लोन से लेकर और खेती में लगाएंगे और उससे उब जाकर फिर बैंक बाले को देदे लेकिन हमारे पास ऐसी ही सिती हो गई कि खेती से उबजना तो नामुम्कीन हो गया अपना पेट चलना यह तो जुटा पाते नहीं हैं फिर पहें कि हम लोग लोन दिये हैं वो कहां से दिपाई कि दस सालों से नाला की स्थिती बिल्कुल खराब है इसको हम लोग चाहते हैं कि अगर वो बन जाए तो सारे किसान इससे खुशाल है मैं वीडियो देखने वाले सारे दर्शकों से अन्बोद करती हूं कि वो जिला लगु सिचाई बिभार के कारे पालक अभी आन्ता को इस नंबर पर पोन करें जो नंबर है 9905690751 इस नंबर पर पोन करके इनकी नाला बनबाने में मेरी मदद करें मैं गुद्धी जिला सिताम अमधी बिहार इंडिया अन्हत के लिए